इस पर शूद्र कौन है, इस पर बहुत बड़े विद्वान एक किताब लिखे हैं जिनका नाम है B R Ambedkar, who were Shudras.
हम्म। अच्छा।
तो उस किताब को लोगों को पढ़ना चाहिए, तो पता चलेगा कि शूद्र कौन थे।
हम्म।
कि जो शूद्र थे वो क्षत्रिय थे और ब्राह्मण क्षत्रिय में संघर्ष होने के चलते बाद में वो शूद्र बनाए गए हैं।
हम्म।
ये है, सब लोग भारत के लोग हैं।
बना हम्म।
राष्ट्रीय एकता को स्थापित करने के लिए हम लोग को इस मूल मंत्र को जपना चाहिए। क्या है कि इतिहास का लेखन होता है जिसमें सरकार का बहुत बड़ा रोल होता है, तो मैं तो कहूँगा कि जो सरकार के द्वारा जो किताब पब्लिश्ड होगी उसको पढ़ना चाहिए। इसके अतिरिक्त और भी जो टेक्स्ट बुक है उस पुस्तक का अध्ययन करना चाहिए और YouTube से बचना चाहिए, गूगल से बचना चाहिए।
बिना किताब पढ़े कोई ज्ञान ना दे।
बिना किताब पढ़े, बिना रामायण पढ़े, बिना गीता पढ़े, बिना वेद पढ़े किसी पर कमेंट नहीं करना चाहिए।
और लड़ाई है कि एक तो आप विधायक जी को अच्छा ज्ञान दे दिए कि क्या समझना चाहिए, we are the people of India, Bharat का संविधान, ठीक है।
हम we the people of India.
एक सवाल और कि शूद्र और जो आर्य हैं यानी द्रविड़ और जो आर्य की लड़ाई है उसकी क्या प्रामाणिकता है, और दूसरा चीज कि संस्कृत और तमिल को लेकर के भी लड़ाई चलती है कि तमिल पुरानी है कि संस्कृत पुरानी है।
हाँ। हाँ,
दूसरा ये चीज कहा जाता है कि शूद्र जो है यहाँ के मूल निवासी हैं, तो इसमें कितनी सच्चाई है, क्या शूद्र यहाँ के मूल निवासी हैं?
देखिए, इस पर शूद्र कौन है, इस पर बहुत बड़े विद्वान एक किताब लिखे हैं जिनका नाम है B R Ambedkar, who were Shudras.
हम्म। अच्छा।
तो उस किताब को लोगों को पढ़ना चाहिए, तो पता चलेगा कि शूद्र कौन थे।
हम्म।
बी आर अंबेडकर यह बताने का प्रयास किए हैं कि जो शूद्र थे वो क्षत्रिय थे और ब्राह्मण क्षत्रिय में संघर्ष होने के चलते बाद में वो शूद्र बनाए गए हैं।
हम्म।
ये है, बनाए गए हैं, बने नहीं, वो बनाए गए हैं।
बनाए गए, बने नहीं, बनाए गए। अच्छा,
ये कॉन्सेप्ट है, वो पढ़ना चाहिए। देखिए, कोई भी चीज़ को पढ़ करके ही लोगों को एनालिसिस करना चाहिए, हवा में बात नहीं करना चाहिए।
ये आपने बड़ी बात कही। किताब का क्या नाम बताया सर आपने?
हवा में हु वेयर शूद्राज, शूद्र कौन?
अच्छा, हम्म।
जी
तो इसको आ, क्या माना जाए, ये जो मूल निवासी हैं शूद्र को माना जाए या जो मूल निवासी हैं किसको माना जाए?
देखिए, अभी मूल निवासी की चर्चा हम नहीं करेंगे, न शूद्र की चर्चा करेंगे।
हम्म।
हम हमेशा प्रयास करते हैं we the people of India की बात करेंगे।
संविधान के तहत जो बात।
सब लोग भारत के लोग हैं।
हम्म।
राष्ट्रीय एकता को स्थापित करने के लिए हम लोग को इस मूल मंत्र को जपना चाहिए।
हम्म।
न कोई मूल निवासी है, न कोई बड़े लोग हैं, सब हम लोग भारत के लोग हैं। हम भारत के लोग हैं, हम लोग सब हम भारत के लोग हैं।
हम्म। भारतीय
पास्ट में क्या हुआ, गलती की, उस पर हम लोग को दोहराने की जरूरत नहीं है।
नहीं है।
राष्ट्रीय एकता को स्थापित करने के लिए
ये जो कहा जाता है जनेऊ सबसे बहुत अच्छा यूनिवर्सिटी है, विद्वान यूनिवर्सिटी, तो वहाँ ये सब लाइन अगर लिखा जा रहा है तो उस पर आप क्या बोलना चाहते हैं?
कोई भी रहे, लेकिन नहीं नहीं, गलत है, ये गलत है। एक और, हम हमेशा भारतीय संविधान को मानता हूं और भारतीय संविधान के प्रस्तावना को कहता हूं कि सब लोग अपने को आत्मसात कीजिए, तीन सौ बावन को समझिए, सब समस्या दूर हो जाएगी। बस मेरा यही हमेशा कहना है।
ये जो विधायक जी हैं उनको आप क्या समझाना चाहते
ना को, कोई भी प्रतिनिधि हो, कोई भी विद्वान हो, कोई भी संत हो, कोई भी महात्मा हो, मैं सभी लोगों को यही माने आदर पूर्वक और निवेदन करूंगा कि हम लोग भारतीय एकता को स्थापित करने के लिए we the people of India के कॉन्सेप्ट को मानना पड़ेगा, तब जाकर के सशक्त भारत बनेगा। और नहीं तो अलग अलग मतों में अगर बढ़ जाते हैं, अब पुराने जमाने का बात को याद करते हैं, तो हम समझते हैं कि फिर आपका भारत कमजोर होगा और फिर बाहरी लोगों को मौका मिलेगा, आप अधीन होइएगा। इसलिए we the people of India का कॉन्सेप्ट होना चाहिए।
हैं? अगर ये इन सब चीज़ों को अगर आम जनता या जो स्टूडेंट है अगर पढ़ना चाहे तो आपका कौन सा किताब रिकमेंड होगा जो हिस्ट्री की सही जानकारी उनको दे?
देखिए हिस्ट्री, देखिए होता क्या है कि इतिहास का लेखन होता है जिसमें सरकार का बहुत बड़ा रोल होता है। तो मैं तो कहूँगा कि जो सरकार के द्वारा जो किताब पब्लिश्ड होगी उसको पढ़ना चाहिए। इसके अतिरिक्त और भी जो टेक्स्ट बुक है उस पुस्तक का अध्ययन करना चाहिए और यूट्यूब से बचना चाहिए, गूगल से बचना चाहिए। अगर सही ज्ञान लेना है तो, अगर किताब की ओर नहीं बढ़ते हैं तो हम समझते हैं कि दिग्भ्रमित रहेंगे, हर लोग दिग्भ्रमित रहेंगे।
बिना किताब पढ़े कोई ज्ञान ना दे।
बिना किताब पढ़े, बिना रामायण पढ़े, बिना गीता पढ़े, बिना वेद पढ़े किसी पर कमेंट नहीं करना चाहिए।
चलिए, क्या नाम बताया था सर आप?
मेरा नाम अकल राम है।
अकल राम जी, इन्होंने तीन चार चीज़ बहुत अच्छी कही। सबसे पहले चीज़ की जो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का ज्ञान है उसको हटाइए और टेक्स्ट बुक में चलिए, और टेक्स्ट बुक से पता चलेगा कि इतिहास क्या है और कौन सी बातें सच हैं, कौन सी बात जो है उसको दिग्भ्रमित किया जा रहा है।
एकदम हटाइए।
दूसरा चीज़ ये है कि जो बातें इतिहास में हैं, कौन पहले आया कौन बाद में आया, उस सबको भूलकर जब 1950 के बाद से संविधान लागू हो गया तो आपको संविधान सम्मत ही बात करनी होगी और संविधान के तहत ही आपको चलना होगा। यहाँ ना कोई ब्राह्मण है, यहाँ ना कोई शूद्र है, ना यहाँ कोई क्षत्रिय है, ना कोई वैश्य है। यहाँ वी आर द पीपल, यानी we the people of India, यानी हम भारत के लोग, जो भारत की संविधान है उसका प्रस्तावना है, उसको पढ़ने की जरूरत है और उसको देखने की जरूरत है।
We the people of India, हम भारत के लोग।
आप जनता जंक्शन देख रहे थे।